हेलो बच्चों, तो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा, बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन है कि one of which one of the following statement is not true. इनमें से कौन सा जो स्टेटमेंट है वो ट्रू नहीं है। Most of the atom, most of the space in atom is empty. बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट बात है। क्यों? क्योंकि यही हमने है ना रदरफोर्ड का जो अल्फा रे स्कैटरिंग मॉडल था, ठीक है, हाँ, जो गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट था उसमें हमने यही चीज सीखी थी, ठीक है। तो ज़्यादातर जो वो देखा था कि जो जितना भी मास कंसंट्रेटेड है, अगर बात करें न्यूक्लियस में, है ना, हमने यही देखा था कि जितना भी मास होता है एटम का वो कंसंट्रेटेड होता है न्यूक्लियस में। The total number of neutrons and protons always equal in a neutral atom, ये तो बिल्कुल गलत बात हो गई, है ना। Number of electrons and protons equal होते हैं न्यूट्रल एटम में, बट न्यूट्रॉन्स के बारे में तो कोई चर्चा नहीं कही गई। तो ऑप्शन बी पर ही तुम्हें टिक कर देना था, ये इनकरेक्ट बात कर रहा है। ऑप्शन सी के बारे में बात करें कि total number of electrons and protons in neutral is always same, सही है भाई, इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स के नंबर सेम होते हैं, इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज, प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज, यही कारण है कि इसी कारण से जो एटम होता है वो न्यूट्रल होता है। The total number of electrons in energy in any energy level can be calculated by 2n square. हाँ भाई, ये तो हमने देखा था कि 2n square क्या होता था, जहाँ पर n जो बोला करते थे वो नंबर ऑफ शेल बोला करते थे। आई होप तुम लोगों को पता होगा। So option B should be the correct answer कि हमेशा याद रखना कि number of electrons and number of protons equal होता है कि न्यूट्रल एटम में, बट ये मत बोल देना कि number of neutrons and protons equal होते हैं न्यूट्रल एटम में, ये उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है क्योंकि नॉट न्यूट्रॉन तो खुद न्यूट्रली चार्ज है, है ना, उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, ठीक है। तो उसके कारण अगर हम बात करें कैसे न्यूट्रल हो सकता है एटम, ठीक है, हाँ, वहां पर प्रोटॉन्स के ऊपर पॉजिटिव है, तो देखो न्यूट्रॉन सॉरी न्यूट्रल और पॉजिटिव मिल रहा है तो कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। बट खुद सोचो इलेक्ट्रॉन नेगेटिव प्रोटॉन पॉजिटिव, दोनों के नंबर्स इक्वल्स हैं और दोनों पे चार्ज का जो मैग्नीट्यूड है वो सेम है। देखो मेरे मार्क मतलब वर्ड्स मार्क करना, चार्ज का जो मैग्नीट्यूड है वो सेम है। देखो जैसे कि अगर इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज की बात करो तो वो होता है minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. देखो वन पॉइंट सिक्स आ रहा है ना, लेकिन वो नेगेटिव चार्ज है। कैसे चार्ज है? नेगेटिव चार्ज है। सेम प्रोटॉन के ऊपर चार्ज होता है बट दैट इज पॉजिटिव, तो वो होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो यहाँ पर तुम तो क्या कहोगे, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, और इन दोनों के चार्जेस का जो मैग्नीट्यूड है one point six into ten to power minus nineteen coulomb, ये दोनों सेम है। दैट्स यही रीजन है कि अगर हम बात करें यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है कि एटम जो होता है वो न्यूट्रल हो जाता है। आई होप आपको मजा आया होगा। धन्यवाद।